रब से भी ज़्यादा तुझे याद करता हूँ रब मुझे माफ करे मेरा इनसाफ करे तुझे हिंद मेरे प्यारे साथ यू कैसे हूँ आप सभी लोग आई होप कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ी खुशखबरी सामने निकल करके आ रही है भारती डाख विभाग की तरफ से जी हाँ दोस्तों फाइनली यहाँ पर जो डिये है जो डिये जिसे हम लोग हिंदी में महिंगाई भत्ता की नाम से जानते हैं वह 50% कर दिया गया है जिसका की और शीयर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है हलागी यह नोटिफिकेशन जो है वह कल यानि की बीश मार्च दो हजार 24 की दिन जारी कर दिया गया था तो सबसे पहले मैं आपको इस official notification को दिखा देता हूँ, उसके बाद वीडियो को आगे continue करूँगा तो दोस्तों ये है वो official notification जो की विभा की तरफ से जारी किया गया है, जो की आप सभी लोग अपने mobile screen पर देख पा रहे हो गए government of India, ministry of communication department of post की तरफ से ये जो circular है वो जारी किया गया है और यहाँ पर देखिए, date भी इन्होंने mention किया है, बीफ मार्च 2024 के दिन ये circular जो है, वो जारी किया गया था तो दोस्तों इसमें main point क्या है, यानि कि subject में यहाँ पर क्या कुछ बता गया है, वो मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ तो देखिए, यहाँ पर साथ तोर पे बताया गया है, payment of dearness allows to gramene dark save, GDS effective from 1 January 2024 यानि कहने का मतलब यह है, कि यह जो DA है, जिसे कि 46% से बढ़ा करके 50% किया गया है, यह 1 January 2024 से ही effective है हलाकि January और February में पूरे 2,70,000 GDS कर्मचारी को 50% का DA नहीं मिला था, यानि कि 46% के हिसाब से उनको TRCA के रूप में DA जो है दिया जा रहा था लेकिन अब चुकि विभा की तरफ से यह official notification जारी कर दिया गया है, तो January और February महिने का भी जो DA है, 50% का उसे area के रूप में 2,70,000 GDS कर्मचारी को दिया जाएगा, उसके अलावा दोस्तों, यहाँ पे और क्या कुछ बताया गया है, यह सभी आप सभी लोग देख सकते हैं, ग्रामीड डाक सेवक, यानि कि GDS शेल भी, शेल भी enhanced from 46% to 50% of the basic time related continuity allowance, यानि कि TRCA with effective from the 1st January 2024, यानि कि कहने का मतलब यही है, जो मैंने आपको बताया है, कि 1 January 2024 से यह जो effective हुआ था 50% DA, जिसे कि अब मार्च के महीने से 50% का जो DA है, वो 2,70,000 GDS कर्मचारी को यहाँ पर दिय जाएगा, तो दोस्तों यही officially notification जारी किया गया था विभाग की तरफ से, जिसे कि आप सभी लोग अच्छी तरिके से देख सकते हो, read कर सकते हो, और detail से अगर इस notification को आपको देखना हो, तो आप ते याईगा मेरे telegram channel पर, telegram channel का link अमने video के description में already डाल रखा है, इस notification को मैं तो वहाँ पर डाल दोगा, जिसे कि आप सभी लोग अच्छी तरिके से देख सकते हो, read कर सकते हो, आईए अब चलते हैं अपने whiteboard पर, तो जैसा कि दोस्तों आप सभी लोगों ने official notification देख लिया है, जो कि विभा की तरफ से जारी किया गया है, देखिया, official notification मैं इसलिए द जो पहले 46% का DA दिया जाता था, उसे increase करके 50% कर दिया गया है, यानि कि 4% का जो है, देखिये, यहाँ पर जानते हैं, अभी तक कोई officially notification जारी नहीं किया गया था, हलाकि यह जो DA है ना, वो 1 जनवरी 2024 से लागू कर दिया गया था, लेकिन जो official notification विभा की तरफ से जारी किय जारी किया गया है, वो जारी किया गया है, 20 March 2024 के दिन, यानि कि कल के दिन में, तो finally यहाँ पर DA जो है, वो 50% हो चुका है, यानि कि सीधे 4% का increment जो है, अब ग्रामीर डाग सेवक की salary में देखने को मिलेगा, तो दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ी खुश ख़बरी जो अब, यानि कि जब 50% DA कर दिया गया है, तब आपको salary कितनी दी जाएगी, और यहाँ पर मैं 2, यानि कि level 1 और level 2 के हिसाब से salary को जो है, define करूँगा, ठीक है न, जो कि पुराने करमचारी हैं, जिनके की 5 साल से ज्यादा हो चुके हैं, काम करते हुए डाक विभाग में, और लागू हो गया था, लेकिन कोई officially notification जारी नहीं किया गया था, लेकिन January और February महिने में 46% DA जो है, वो मिल करके आ रहा था एक GDS करमचारी को, यानि कि लागू तो हो गया था, लेकिन 50% का जो महेंगाई भतता है न, वो TRVA में add हो करके नहीं आ रहा था, एक GDS करमचारी का, ज यानि कि हो सकता है कि मार्च के महिने में आपको दिया जागा, ये एक प्रकार से आप लोग ये कर सकते हो दोस्तों, कि होली का एक प्रकार से आपको बोनस मिलाया, और ये देखिए, ये केवल एक बार नहीं मिलेगा, अब ये जो 50% DA हो गया है न, ये आपकी फैलरी में हमे कर्मचारी का, ठीक है न, यहां से आप सभी लोग फर्क जो है, वो समझ सकोगे आसानी से, तो जनवरी से पहले कि अगर मैं बात करूँगा, तो एक ग्रामिली डाक सेवे के कर्मचारी को 46% का DA, यानि कि महेंगाई भत्ता दिया जाता था, वे GTS कर्मचारी जो कि BPM के पत पे काम करता था न, उनके TRVA की अगर मैं बात करूँगा, तो बेसिक पे 12,000 रुपए दिया जाता था, उसके अलावा, 12,000 का अगर आप 46% DA निकालोगे, तो यह निकल करके आएगा, 5,520 रुपए, और साथ में दोस्तों यहां पर, Office Maintenance का 250 रुपए दिया जाता, यानि कि Total failure की अगर मैं बात करूँगा, तो 17,770 रुपए यहां पर उनका TRCA बनता था, मासिक रूप में जो कि उनको दिया जाता था, ठीक है न, और अगर वहीं पे ABPM की अगर मैं बात करूँगा, Assistant Branch Postmaster के TRCA के बारे में, तो उनको basic पे 10,000 दिया जाता था, और साथ में 10,000 का अगर की भत्ता दिया जाता था, ठीक है न, तो यानि की कुल मिला करके इनको 16,600 या 16,500 रुपए के आसपास इनको basic TRCA, जो की मासिक वेतन की रूप में इनको दिया जाता था, लेकिन यह मैंने तबका बताया है, जब जनवरी से पहले 46% के DA होता था, ठीक है न, अब मैं आपको यहां पर यह बताऊंगा, कि जब जनवरी के बाद में 50% का DA जब लगेगा, तो इनकी salary में कितना व्रधी आपको देखने को मिलेगा, और यह जो है, मार्च के महीने से, जिहां दोस्तों, मार्च के महीने से ही, 50% का DA जुड़ करके, जो ग्रामी डास सेवक जो है ना, उनक की salary में जूड़ करके salary आपको देखने को मिलेगा, तो 50% DA के हिसाब से अगर हम लोग देखेंगे, तो BPM, यानि की branch post master कर्मचारी की TRVA की अगर मैं बात करूँगा, और साथ में DA की मैं बात करूँगा, तो उनका basic pay 12,000 रुपए, पहले भी मिलता था, अब भी मिलेगा, और लेकिन अगर मैं बात करूँगा, महेंगाई भत्ता का, तो ये बढ़ करके, जो पहले 5,500 बीफ रुपए दिया जाता था, सेम वो बढ़ करके 6,000 रुपए कर दिया गया है, तो ये ब्रद्धी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, DA में, साथ में 250 रुपए, office maintenance का दि पहले दिया जाता था, 17,000, 470 रुपए, उसे बढ़ा करके, अब 18,000, 250 रुपए, इस मार्च के महीने से ही, ये salary, जो increment, जुड़ करके आएगा, वहीं पे, अगर मैं बात करूँगा, ABPM के salary के बारे में, उनके basic pay के बारे में, तो 10,000 रुपए इनका basic pay है, और 5,000 करूँगा, तो इनको दिया जाएगा, करीब करीब 15,000 रुपए के आसपास, sorry दोस्तों, यहाँ पर calculation में देखे, थोड़ी सी गड़बड हो गई है, 10,000 और 4,600 रुपए, अगर आप जोड़ेंगे, तो यह निकल करके आएगा, 14,600 रुपए, जो कि पहले दिया जाता था, एक ABPM और डाक सेवक के कर्मचारी को, वही salary, अब बढ़ा करके 15,175 रुपए जो है, दिया जाएगा, लेकिन यह मैंने आपको बताया है, level 1 की salary, जो कि नए GDS कर्मचारी को, यहाँ पर दिया जाएगा, अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, कि वे GDS कर्मचारी, जो कि पाच घंटे का है ना, उनकी salary की अगर मैं बात करूँगा, यानि की, level 1 की salary की अगर मैं बात करूँगा, दोस्तों, तो इनको कितना salary दिया जाएगा, यह देख लीजे, ठीक है ना, तो BPM, यानि की branch postmaster के, अगर मैं बात करूँगा, करमचारी का, तो यहाँ पर इनका basic पे आने GDS करमचारी का बता रहा हूँ, जिनको की 5 घंटे duty time जो है, उनसे लिया जाता है, और level 1 की salary इनको दी जाती है, चतूर्थ grade 3 में, ठीक है ना, तो इनका जो TRC ये बनेगा दोस्तों, ये मासिग वेतन के रूप में बनेगा 21,300 रुपए, जो की एक BPM करमचारी का, जो ह ये salary जानते हैं, अभी और बढ़ता ही रहेगा, ठीक है ना, देखें, मार्च के महिने में, यहाँ पर दो बहुत बड़ा update सामने निकल करके आया है, दो बहुत ही अच्छी चीजे होई है, ग्रामिल डाग सेवक के करमचारीयों के लिए, पहली चीज जो ही थी, वो कमलेश चंदर कमेटी रिपोर्ट जिसके अंतरगात 12, 24, 36 रूल आता था, उसे पास कर दिया गया, जिसके अंतरगात, जो पुराने करमचारी है, जिनको डाग विभाग में काम करते हुए 12, 14 साल, sorry, 12, 14 साल, या फिर 16 फाल हो चुके है, उनको यहाँ पर बेनिफीट देखने को मि लिए जाएगा, ठीक है, उसके अलावा, जिनका की, चुबिस साल हो गया है, काम करते हुए, उनको यहाँ पर दिया जाएगा, पाँख 12, 520 रुपई, पर इनम, यानि की, प्रतीवर्ष वहीं पर, जिनको 36 साल हो गया है, काम करते हुए, डाग विभाग में, उनको यहाँ पर दिया जागा बाहतर सो रुपाई यानिकि 7200 रुपाई प्रती वर्ष हलाकि देखे अगर मैं 12, 24, 36 को अगर ले करके बताऊंगा तो यह जो एमाउंट दिया जा रहा है यह बहुत ज्यादा नहीं है बहुत कम है दोस्तों अगर इसको आप निकाल लेंगे ना मंतली के कि यश अप बढ़एगा、 अप बढ़एगा हलाकि 1 जनरी 2014 फे यह लागू कर दिया गया था लेकिन जो ऑफिचल नूटिकेशन अब जारी किया गया है ज्यानि की कल की तारीक में यह जारी किया गया है जो कि मैंने आपको दिखा दिया है देखिया आप निशन किसे देख सकते हो रीड कर सकते हो ठीक है ना तो दोस्तों मार्च के महीने में बार्च 2024 में जो salary है उसमें जो 46% जो DA दिया जाता था उससे बढ़ा करके 50% कर दिया गया है तो ये कहीं न कहीं एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल करके आई है ठीक है ना दो बहुत बड़ करमचारी है उनकी तो बल्ले बल्ले हो गई है वे तो खुश है ठीक अच्छी बात है लेकिन वे लोग जो कि भारती डाग विभाग में नौकरी करना चाहते हैं वे केवल एक ही मांग कर रहे हैं कि GDS की जो नई भरती है वो जल्द से जल्द आ जाए जिसवे कि लाखो जो बेरोजगार है न वो भी भारती डाग विभाग में नौकरी करने का सपना देखते हैं तो मैं सरकार से अब यही यह पेच्छा करता हूँ कि जो भारती डाग विभाग की जो नई भरती है न वो जितनी जल्दी से जल्दी आ जाए वो बहतर रहेगा दोस्तों जिससे की ला करता है आगे वीडियो बनाने के लिए ठीक है न तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था वीडियो अगर आपको इंफॉर्मेटीव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजएगा बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद